और खबर अब दिल्ली से है जहाँ पर गौरब बलब का कॉंग्रेस से इस्तीफा कॉंग्रेस के राष्टे प्रवक्ता थे गौरब बलब इस्तीफा देने के बाद में बोले गौरब की कॉंग्रेस के स्टैंड से अज सहज था सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकता था कॉंग्रस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है ये भी उन्होंने आरोप लगाया और कहा कि कॉंग्रस नेता गौरब बलब जो कि कॉंग्रस पार्टी से जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है ये हम आपको वो इस्तीफा भी दिखा रहे है तो बलब ने कॉंग्रस से इस्तीफा दिया है कॉंग्रस को गौरब बलब ने दिशाहीं पार्टी बताया है और साती उन्होंने कहा कि सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकता हूँ कॉंग्रस गलब दिशा में आगे बढ़ रही है ये आप देखिए ये वही लैटर है जो की लेखा गया है जिसमें ये जिक्र क्या गया कि वो और आगे कॉंग्रस पार्टी के साथ में कंट्यूनियू नहीं कर सकते और कई सारी बाते भी कॉंग्रेस पार्टी को लेकर इस पत्र में लिखी गई है तो दो तस्फीरे हम आपको दिखा रहे हैं एक तरफ लोगसभा के इलेक्शन है लेकिन वहीं एक बड़ा जटका ऐसे कॉंग्रेस पार्टी के लिए भी कह सकते हैं तो कॉंग्रेस के नैशनल प्रवक्ता जिन्होंने इस सीफा दे दिया है और कहा कि सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकता कॉंग्रेस दिशाहीन हो चुकी है